दुर्योधन सभी पांडवों को मार देना चाहता था। इसलिए उसने लाक्षाग्रेह में पांडवों को मारने की योजना बनाई। लाक्षाग्रेह के शडियंत्र से किसी तरह सभी पांडव बच गए और वेश बदल कर वन में रहने लगे। उस समय राजा दुरुपद ने राजकुमारी द्रौपदी का स्वयंवर आयोजत किया था। इस आयोजन में पांडव में भी ब्राहमनों के वेश में पहुँच गए। स्वयंवर में श्रीकृष्ण भी मौजूद थे और वे ब्राहमन रूप में सभी पांडवों को पहचान गए। स्वयंवर में शर्त रखी गई थी कि योध्धा को भूमी पर रखे पानी में देखकर छत पर घूम रही मचली की आख पर निशाना लगाना है। जो योध्धा इस शर्त को पूरी कर देता उससे द्रौपदी का विवा होना था। जब अर्जुन इस प्रतियोगिता में शामिल होने पहुँचे तो श्रीकृष्ण ने उन्हें समझाया कि मचली की आख में निशाना कैसे लगाना है। श्रीकृष्ण ने अर्जुन को पूरी विधी समझा दी। श्रीकृष्ण की बाते सुनकर अर्जुन ने कहा कि अगर सब कुछ मुझे ही करना है तो आपकी क्या जरूरत है। श्रीकृष्ण बोले कि तुम सिर्फ वह करो जो तुम्हारे वश में है। और मैं वह करूँगा जो तुम्हारे वश में नहीं है यानि मैं हिलते हुए पानी को स्थिर करूँगा ताकि तुम्हें निशाना लगाने में परेशानी न हो। तुम सिर्फ बहतर से बहतर करने की कोशिश करो। श्रीकृष्ण की बात मानकर अर्जुन में बहतर कोशिश की और उसने मचली की आख में निशाना लगा दिया। इस प्रसंद की सीख यह है कि हमें अच्छी से अच्छी कोशिश करनी चाहिए। कर्म करते समय फल की इच्छा नहीं करनी चाहिए। अगर फल हमारे पक्ष में नहीं आता है तो निराशा का सामना करना पड़ता है। अपना काम पूरी इमानदारी से करेंगे तो सफलता जरूर मिलती है।